आर जे डी अध्यक्ष Lalu Prasad yadav के लाल तथा पूर्व स्वास्थ्य मंत्री tej pratap yadav पटना के इको पार्क के निकट सड़क दुर्घटना में घायल हो गए। उनके साथ गाड़ी में सवार लोकसभा चुनाव में जहानाबाद से लालू राबड़ी मोर्चा के प्रत्याशी चंद्र प्रकाश भी घायल हो गए। दुर्घटना तब हुई जब वो अपने आवास से आर जे डी दफ्तर जा रहे थे। तब अचानक तेज प्रताप की गाड़ी सड़क पर एक अन्य गाड़ी से टकरा गई। इससे पहले भी तेज प्रताप पटना की सड़क पर दुर्घटना के शिकार हो चुके हैं। घटना की जानकारी मिलते ही तेज प्रताप की बड़ी बहन मीसा भारती पारस अस्पताल पहुंची, उनका हालचाल जाना। बताया जा रहा है कि तेज प्रताप को आंशिक चोट आई थी। ऐसे में डॉक्टर ने प्रारंभिक इलाज कर उन्हें घर भेज दिया है। इधर मां राबड़ी देवी भी तेज प्रताप को देखने उनके आवास पर पहुंची। bihar congress प्रभारी shaktisinh gohil ने बड़ा फैसला लिया है। गोहिल ने बिहार में कांग्रेस की हार की जिम्मेदारी लेते हुए अपना इस्तीफा शीर्ष नेतृत्व को भेज दिया है। लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में बिहार में महागठबंधन की बड़ी हार हुई है। एन डी ए ने बिहार में चालीस में से उनतालीस सीटें जीत ली, बल्कि कांग्रेस मात्र सिर्फ एक सीट जीतने में कामयाब हुई। लोकसभा चुनाव में हार के बाद देश भर में हार की समीक्षा की जा रही है। कांग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी के पद से इस्तीफा देने की खबर के बाद पूरे देश में पार्टी के विभिन्न पदों पर बने नेता भी इस्तीफा देना शुरू कर दिया है। अब बिहार के प्रभारी shaktisinh gohil ने भी प्रभारी पद से इस्तीफा दे दिया है। मुजफ्फरपुर की प्रसिद्ध शाही लीची का स्वाद देश के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री रविवार को चखेंगे। जिले से प्रतिवर्ष शाही लीची राष्ट्रपति भवन, प्रधानमंत्री आवास भेजी जाती है। डी एम पताही स्थित आर के कोड़िया के फार्म का निरीक्षण किया। बता दें कि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री समेत दिल्ली पटना के मंत्री के साथ ही उच्च अधिकारी दो हज़ार पंद्रह के बाद एक बार फिर जिले के विश्वविख्यात शाही लीची का स्वाद चखेंगे। उन्हें समय पर शाही लीची भेजने की प्रशासनिक तैयारी सोमवार को शुरू कर दी गई है। समिति के अधिकारियों को गुणवत्ता युक्त उत्पादन वाले बागों का चयन कर ढाई ढाई किलो के एक हजार पैकेट बनवाकर समय से पहुंचवाने की व्यवस्था करने के लिए कहा गया है। पटना एयरपोर्ट पर यात्रियों को पिकअप और ड्रॉप करने जाने वाले वाहनों को शुल्क नहीं देना होगा, लेकिन तीन चार मिनट में ही ड्रॉप या पिकअप कर लेना होगा। अगर यात्री दिव्यांग, मरीज या बुजुर्ग होंगे तो इसका ख्याल रखा जाएगा। सामान को उतारने का भी वक्त दिया जाएगा। किसी हालत में वाहन को पिकअप एरिया में लगातार नहीं छोड़ना होगा, नहीं तो जुर्माना देना होगा। अगर तीन से चार मिनट बेवजह वाहन खड़े रहे तो तीन से चार गुना जुर्माना देना होगा। एयरपोर्ट परिसर में वाहनों की एंट्री और एग्जिट के दस मिनट के फ्री टाइम को समाप्त कर दिया गया है। अगले बीस दिनों में पटना एयरपोर्ट पर पार्किंग की नई व्यवस्था कर दी जाएगी।
बिहार विधानसभा चुनाव में जेडीयू और बीजेपी के उम्मीदवार निर्विरोध चुन लिए गए। बीजेपी ने राधा मोहन शर्मा को तो जेडीयू ने संजय झा को अपना प्रत्याशी बनाया। बीजेपी ने राधा मोहन शर्मा और जेडीयू के उम्मीदवार संजय झा को सर्टिफिकेट भी सौंप दिए गए। गौरतलब हो कि बिहार की दो विधान परिषद सीटों पर उपचुनाव के लिए जेडीयू से संजय झा और बीजेपी से राधा मोहन शर्मा ने बीते मंगलवार को अपना पर्चा दाखिल किया था, जिस पर सात जून को इन सीटों पर चुनाव होगा। लेकिन बीते मंगलवार को नॉमिनेशन दाखिल करने के अंतिम दिन तक किसी और उम्मीदवार ने अपना नॉमिनेशन नहीं भरा, जिस वजह से दोनों निर्विरोध चुन लिए गए।